हेलो फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे ट्रांसफार्मर के बुकोज रिले के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि इंडस्ट्रीज में अगर कोई ट्रांसफार्मर बुकोज रिले से ट्रिप हो जाता है तो ऐसी कौन-कौन सी बेसिक चीज़ें हैं जो बुकोज रिले में आपको चेक कर लेनी चाहिए, क्योंकि जब भी आप इंडस्ट्री में वर्क करेंगे तो कुछ मौके ऐसे ज़रूर आएंगे जब आपका ट्रांसफार्मर बुकोज रिले से ट्रिप हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि ट्रांसफार्मर पर जो बुकोज रिले लगा रहता है वो बुकोज रिले ऑपरेट हो जाएगा, बुकोज रिले के थ्रू आपके ट्रांसफार्मर में ट्रिपिंग आएगी। तो ऐसे में कौन-कौन से बेसिक इंस्पेक्शन है जो बुकोज रिले से रिलेटेड आपको करने चाहिए, ये आज हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। यहाँ दोस्तों आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि बुकोज रिले बेसिकली ट्रांसफार्मर को इंटरनल फॉल्ट के अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। इसका मतलब ये है कि ट्रांसफार्मर की जो खुद की वाइंडिंग होती है उस वाइंडिंग में अगर किसी तरीके का फॉल्ट आता है, मान लीजिए वाइंडिंग आपस में इंटरटर्न शॉर्ट हो जाती है या वाइंडिंग का इंसुलेशन ब्रेक हो जाता है, ट्रांसफार्मर के इंटरनल सर्किट में कोई भी ब्रेकडाउन अगर होता है तो उसके अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने का काम बुकोज रिले का होता है। यहाँ दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए कि ट्रांसफार्मर का जो वाइंडिंग इंसुलेशन है ये इतने इजीली ब्रेकडाउन नहीं होता। देखिए ट्रांसफार्मर एक हाईली एफिशिएंट डिवाइस है और ट्रांसफार्मर बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव डिवाइस भी है, इसलिए ऐसा नहीं है कि ट्रांसफार्मर पे अगर आपने थोड़ा सा ज़्यादा लोड चलाया, ट्रांसफार्मर अगर थोड़ा बहुत ओवरहीट भी हुआ तो उसके वजह से आपके ट्रांसफार्मर का वाइंडिंग इंसुलेशन फेल हो जाएगा, ट्रांसफार्मर की जो वाइंडिंग है ये आपस में शॉर्ट सर्किट हो जाएगी। इस तरीके के इंसिडेंट बहुत ही रेयर होते हैं क्योंकि ट्रांसफार्मर में सफिशिएंट प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाता है। तो ट्रांसफार्मर का वाइंडिंग इंसुलेशन पूरी तरीके से ब्रेक हो गया, ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग जल गई, जिसके वजह से आपको पूरा ट्रांसफार्मर ही रिप्लेस करना पड़ रहा है। इस तरीके के इवेंट्स इंडस्ट्रीज में बहुत रेयर होते हैं। लेकिन दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि इंडस्ट्रीज में ट्रांसफार्मर का बुकोज रिले ऑपरेट नहीं होता। बुकोज रिले कई इंसिडेंट में ऑपरेट हो जाता है, इसलिए ऐसे कौन से बेसिक रेस्पॉन्स है, ऐसे कौन सी बेसिक इंस्पेक्शन लिस्ट है जो आपको चेक कर लेनी चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, अगर इंडस्ट्रीज में कोई Transformer trip हो जाता है, आप उसे चेक करने जाते हैं और आपको ये पता चलता है कि बुकोज रिले ऑपरेट हुआ है, इसका मतलब यह है कि ट्रांसफार्मर में जो ट्रिपिंग आई है ये बुकोज रिले के थ्रू आई है। तो सबसे पहले आपको ट्रांसफार्मर के पास जाकर फिजिकल इंस्पेक्शन करना चाहिए। यहाँ दोस्तों ट्रांसफार्मर के फिजिकल इंस्पेक्शन से मेरा मतलब ये है कि आपको ट्रांसफार्मर के पास जाकर ये चेक करना पड़ेगा कि ट्रांसफार्मर टैंक से कहीं ऑयल लीकेज तो नहीं हो रहा। देखिए नॉर्मल कंडीशन में आपका जो बुकोज रिले रहता है ये पूरी तरीके से ट्रांसफार्मर ऑयल से फिल्ड रहता है, मतलब ट्रांसफार्मर ऑयल पूरी तरीके से बुकोज रिले में भरा रहता है। अगर आपके ट्रांसफार्मर टैंक में ऑयल लीकेज है और अगर धीरे-धीरे ट्रांसफार्मर टैंक से ऑयल लीक हो रहा है तो ऑयल का लेवल धीरे-धीरे कम होता जाएगा।
जैसे ही आपके ट्रांसफार्मर टैंक से जो ऑयल लेवल है ये बुकोज रिले से डाउन हो जाता है तो बुकोज रिले इसे एबनॉर्मल मानेगा और आपके सर्किट ब्रेकर को ट्रिपिंग प्रोवाइड करेगा। तो सबसे पहले फिजिकल इंस्पेक्शन आपको यही करना है कि ट्रांसफार्मर टैंक में से कहीं ऑयल लीकेज तो नहीं है। आपको बुकोज रिले को फिजिकली चेक करना पड़ेगा कि बुकोज रिले में जो विंडो दी रहती है उस विंडो में आप ये देख सकते हैं कि ऑयल का लेवल कितना है। किसी भी कंडीशन में ऑयल का जो लेवल है ये बुकोज रिले की जो पोजीशन है उससे डाउन नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा हो गया है तो ट्रांसफार्मर टैंक में आपको ऑयल फिल्ड अप करना पड़ेगा। अब दोस्तों मान लेते हैं कि ट्रांसफार्मर बुकोज रिले से ट्रिप हुआ है। आप ट्रांसफार्मर के पास फिजिकल इंस्पेक्शन के लिए जाते हैं ये चेक करने के लिए कि टैंक में से कहीं ऑयल लीक तो नहीं हो रहा। आपकी फाइंडिंग्स ये रहती है कि ट्रांसफार्मर टैंक में से कहीं भी ऑयल लीकेज नहीं है। उसके बाद भी आपका जो ट्रांसफार्मर है ये बुकोज रिले से ट्रिप हुआ है। तो बुकोज रिले के ऊपर दो नॉब दिए रहते हैं। इस डायग्राम में आप देख रहे हैं, इस पिक में आप देख रहे हैं कि ऊपर दो नॉब दिए हैं। इस नॉब को जब आप ओपन करेंगे तो उसमें से ऑयल बाहर आएगा। आपको ये देखना है कि उस ऑयल में कहीं बबल्स तो फॉर्म नहीं हो रहे। देखिए, जब भी आपका ट्रांसफार्मर ओवरलोडेड कंडीशन में चलता है, जब भी आपके ट्रांसफार्मर में इंटरनल कोई फॉल्ट होता है तो उसके वजह से ट्रांसफार्मर ऑयल डीकम्पोज होता है। और जब भी आपका ट्रांसफार्मर ऑयल डीकम्पोज होता है तो उसके वजह से हाइड्रोकार्बन गैसेस बनती है और इन्हीं गैसेस के वजह से बबल्स फॉर्म होते हैं। अब अगर आपके ऑयल में बबल फॉर्म हुए हैं तो उसके वजह से भी बुकोज रिले से ट्रिपिंग आ सकती है। तो अगर ये ऑयल लीकेज का केस नहीं है तो आप सिंपल बुकोज रिले का जो दो नॉब है उसको आप ओपन करिए, उसमें से ऑयल को रिलीज होने दीजिए और आप ये ऑब्जर्व करिए कि उसमें बबल्स तो फॉर्म नहीं हो रहे। अगर बबल्स निकल रहे हैं तो उस केस में आपको ऑयल को कंटिन्यूसली रिलीज होने देना चाहिए। तब तक आप इस ऑयल को रिलीज होने देंगे जब तक बबल्स फॉर्म होने खत्म नहीं हो जाते। एक बार बबल्स के फॉर्मेशन खत्म हो गई, अब आपका जो ऑयल है उसमें बबल्स फॉर्म नहीं हो रहे, तो उस केस में आप इस नॉब को बंद कर दीजिए। उसके बाद जब आप जाके ब्रेकर को रिसेट करेंगे तो आपका ब्रेकर रिसेट भी हो जाएगा और फिर जब आप इस ट्रांसफार्मर को चार्ज करेंगे तो ट्रांसफार्मर सक्सेसफुली चार्ज भी हो जाएगा। लेकिन दोस्तों एक चीज ध्यान रखिएगा, अगर इसके बाद भी आपका Transformer trip होता है और बुकोज रिले ऑपरेट होता है तो जब तक आप ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग को थोरोली चेक नहीं कर लेते, जब तक आप ट्रांसफार्मर की पूरी तरीके से टेस्टिंग नहीं कर लेते, आप दोबारा उस ट्रांसफार्मर को चार्ज नहीं करेंगे। तो दोस्तों अगर ट्रांसफार्मर बुकोज रिले से ट्रिप होता है तो कौन-कौन सी बेसिक चीजें हैं जो आपको इंस्पेक्शन कर लेना चाहिए, ये चीज अगर आपको क्लियर हुई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.